Hello friends, Unacademy Defence Gurukul में आपका स्वागत है। तो जो latest news आ रही है वो ये है कि indian air force द्वारा लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट Tejas जो है ये फॉरवर्ड एयर बेसिस पर डिप्लॉय किए जाने हैं, जिसके अंतर्गत इनको वेस्टर्न सेक्टर पे परमानेंट डिप्लॉयमेंट मिलेगा। मोस्ट लाइकली pakistan के पास गुजरात में इनका फॉरवर्ड एयरबेस होने वाला है। तो ऐसा नहीं है कि ये पहली बार फॉरवर्ड बेसिस पर डिप्लॉयड होंगे, इनको फॉरवर्ड बेसिस पर पहले भी डिप्लॉय किया गया है। बीच में रिपोर्ट्स आई थी कि श्रीनगर में इनको डिप्लॉय किया गया था, लेकिन वो परमानेंट डिप्लॉयमेंट नहीं था। परमानेंट बेस इनका अभी तक सुलूर में ही था, जो कि तमिलनाडु में आता है, और इसी बेस में दोनों स्क्वाड्रन LCA Tejas के डिप्लॉयड थे, जो कि नंबर 18 और नंबर 45 हैं। तो अब इन दोनों स्क्वाड्रन्स में से किस स्क्वाड्रन को गुजरात पर डिप्लॉय किया जाता है, ये देखने वाली बात होगी। अब गुजरात में ये कहाँ पर डिप्लॉय कर रहे हैं इसको लेकर ज़्यादा क्लैरिटी तो नहीं है। तो मोस्ट लाइकली ये भुज या फिर जामनगर एयरबेस हो सकता है। हमें यहाँ पर भुज airforce स्टेशन के चांसेस ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, क्योंकि पहले यहाँ से MiG-21 operate होते थे। बाकी जो Tejas Mark 1A है ये भी आते ही फॉरवर्ड एयर बेसिस पर डिप्लॉयड होंगे और इनको राजस्थान में डिप्लॉय किया जाएगा। तो वहाँ पर भी कौन सा बेस होगा इसको लेकर क्लैरिटी नहीं है। अभी हाल ही में MiG-21 operate होते थे उत्तरलाई एयरबेस से, जिनको रिटायर किया गया, और नंबर 4 स्क्वाड्रन में इनको Su-30 MKI से रिप्लेस किया गया। बाकी ये सूरतगढ़ airforce स्टेशन भी हो सकता है, जहां पर नंबर 23 स्क्वाड्रन ऑपरेट करता है, जो कि अगेन MiG-21 bison का स्क्वाड्रन है, जो कि हम जानते हैं कि 2025 तक रिप्लेस होने हैं, और एक स्क्वाड्रन 2024 में भी रिटायर होगा। तो इसके चांसेस ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। तो LCA Tejas aircraft जो हैं ये 2016 से ही indian air force ने सर्विस इंडक्ट करना चालू किया है, लेकिन इनको सुलूर एयरबेस पर ही रखा गया था, जो कि हमारे सदर्न सेक्टर में आता है और यूजुअली जो कॉन्फ्लिक्ट जोन है उससे काफ़ी दूर है। तो इसके पीछे जो रीज़न था वो ये था कि ये एक्चुअली काफ़ी नया प्लेटफॉर्म है, तो जो पायलट्स हैं और जो airforce है उसको खुद इन प्लेटफॉर्म से फेमिलराइज करना है। उसके बाद ये IOC standard के प्लेटफॉर्म थे जिनको FOC standard पर ले जाना था, तो कई इंपॉर्टेंट स्टैंडर्ड्स थे जिनको अप्रूवल दिलानी थी, कई वेपन्स अप्रूव करने थे, तो ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है। उसके बाद FOC standard के भी जो LCA Tejas हैं उनको इंडक्ट किया गया नंबर 18 स्क्वाड्रन में, और अब इनको फॉरवर्ड बेसिस पर डिप्लॉय किया जा रहा है। जो Tejas Mark 1A है उनको तो सर्विस इंडक्शन के साथ ही फॉरवर्ड बेसिस पर डिप्लॉय कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ हम जानते हैं कि Tejas Mark 1A जो है ये indian air force को 2024 फरवरी से मिलना चालू हो जाएंगे। तो वहाँ पर ये देखना होगा कि इनको तुरंत ही फॉरवर्ड बेसिस पर डिप्लॉय किया जाता है या फिर इनके जो नंबर्स हैं उनको सफिशिएंट होने का वेट किया जाता है, उसके बाद डिप्लॉय किया जाता है। खैर, जितना समय Tejas मार्क 1 को फॉरवर्ड बेसिस पर डिप्लॉय करने में लगा है उतना समय यहाँ पर बिल्कुल नहीं लगेगा। इसलिए शुरुआत से ही ये प्लान बन चुका है कि इनको राजस्थान में ही डिप्लॉय किया जाएगा। तो ये बात हम आपको बता दें कि ये pakistan के JF 17 के मुकाबले डिप्लॉय किए जा रहे हैं, जो कि pakistan airforce की बैकबोन है। तो pakistan के साइड से जो सबसे पास में JF 17 के स्क्वाड्रन्स होंगे, ये पहला नंबर 14 होगा जिसे टेल चॉपर्स कहा जाता है। ये पाफ बेस रफ़ीकी में है। दूसरा इनका नंबर 16 स्क्वाड्रन है जिसे ब्लैक पैंथर्स कहा जाता है, जो कि अगेन पंजाब प्रोविंस में आता है और ये JF 17 block 3 को इस्तेमाल करते हैं। तो ये दोनों इनके इंपॉर्टेंट JF 17 bases हैं और इनके अगेंस्ट में हमारे Tejas जो हैं ये डिप्लॉयड होंगे। ये चीज़ हम जानते हैं कि हमारे जो Tejas हैं ये JF 17 से सुपीरियर हैं। अगर आप मार्क 1 की बात करेंगे तो ये ब्लॉक 1 और ब्लॉक 2 से सुपीरियर है। अगर आप मार्क 1A की बात करेंगे तो ये ब्लॉक 3 से सुपीरियर है। चाहे आप BVR capability की बात करें, जिसके लिए हाल ही में अस्त्र मार्क 1 मिसाइल्स को Tejas मार्क 1 से फायर करके देखा गया और ये मार्क 1A के साथ as a standard BVR missiles आएंगी। चाहे आप क्लोज कॉम्बैट की बात करें, जहां से फिलहाल के लिए R-73 missile fire करी जाती है, पर Tejas मार्क 1A के साथ SRAM missile जो है आएगी। और एवियोनिक्स के मामले में भी Tejas जो है ये आगे है JF 17 से। इवन जो ब्लॉक 52 स्टैंडर्ड के F-16 इनके द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हैं, avionics wise Tejas mark 1A इनसे सुपीरियर है। तो डेफिनेटली pakistan के हिसाब से जो Tejas है ये एक परफेक्ट मैच है और हमारी रिक्वायरमेंट पूरी करता है। इसलिए indian airforce ने कॉन्फिडेंस दिखाया है और अराउंड 100 के आसपास Tejas मार्क 1A और airforce द्वारा ऑर्डर किए जाएंगे, क्योंकि ये हमारे वेस्टर्न थ्रेट को काउंटर करने के लिए सफिशिएंट प्लेटफॉर्म है। बाकी इन फ्यूचर जो मीडियम कैटेगरी के फाइटर्स यहाँ पर डिप्लॉयड हैं, जैसे कि MiG-29 हो गए, इनकी जगह Tejas मार्क 2 लेंगे, जो कि ट्रू सेंस में J-10C का काउंटर बैलेंसर होगा हमारी साइड से और एक ज़्यादा सुपीरियर प्लेटफॉर्म होगा। तो इन फ्यूचर हमारे जो इंडिजिनस प्लेटफॉर्म्स हैं ये जो हमारे वेस्टर्न थ्रेट्स हैं इनको कम्प्लीटली एड्रेस करने में सक्षम होंगे। बाकी इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपको देना चाहेंगे। तो अगर आप डिफेंस एस्पिरेंट्स और तैयारी कर रहे हैं NDA या फिर CDS exams की या फिर किसी और डिफेंस एग्जाम्स की, तो आपके लिए अच्छा ऑफर लाया गया है। Unacademy की साइट से NDA और CDS के बैच कोर्स चलाए जा रहे हैं, जो कि चालू होने वाले हैं नवंबर 16 से। तो CDS के लिए जो बैच कोर्स है इसका नाम है अस्त्र बैच, वहीं पर जो NDA के लिए बैच कोर्स है इसका नाम है त्रिशूल। दोनों बैच कोर्सेज के साथ अभी के लिए एक अच्छा ऑफर चलाया जा रहा है। इवन दूसरे बैच कोर्सेज के लिए भी एक अच्छा ऑफर चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत आप हमारा रेफरल कोड MATRIX100 use करते हुए 60% तक सब्सक्रिप्शन अमाउंट पर सेव कर सकते हैं। याद रखिए ये ऑफर खाली 14 नवंबर तक ही वैलिड है, जो कि एक्चुअली एक्सटेंशन है, तो इसके बाद ये एक्सटेंड होगा, इसके चांसेस कम है। बेहतर ये होगा कि 14 नवंबर से पहले पहले अगर आप इन बैच कोर्सेज को ऑप्ट करने का प्लान कर रहे हैं तो डेफिनेटली चूज़ कर लें। इसके लिंक्स जो हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
याद रखिए रेफरल कोड आपको यूज़ करना है मैट्रिक्स 100, जिसके बाद आपको जो 60% तक ऑफ मिलना है 14 नवंबर से पहले पहले वो मिल जाएगा। इसी बात पर इस वीडियो को हम ख़त्म करेंगे। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।